की, राम साहब राम साहब महाराज की, बाबा भीम साहब अंबेडकर, बाबा भीमराव अंबेडकर, महाराजा सूरजमल। मजा नहीं आ रहा। Hanuman Beniwal जी की सेना भाई ऐसा करोगे, ढंग से बोलो। बोलो वीर तेजाजी महाराज की, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर। आप सभी को राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के संस्था दिवस की सब बहुत बहुत शुभकामनाएं कि जो आने वाला विधानसभा चुनाव है उसमें जो भी सरकार बने, आरएलपी के बिना ना बने, Hanuman Beniwal जी के बिना ना बने, गठबंधन के बिना ना बने। मैं कैसे भूल सकता हूं जब सात साल का था, किसान आंदोलन चल रहा था, चारों तरफ किसान आंदोलन की पूरी हल्ला था और बारिश, गर्मी, सर्दी सब में एक लाख किलोमीटर की यात्रा करी अपने पिताश्री डॉक्टर नरेंद्र फौजदार के साथ, और जहां जहां पे उपचुनाव हुए वहां पे गए और अपनी विजय प्राप्त करी, डंके के चोट पर जीते, सात सौ किसानों की हत्यारे पार्टी को हराया और ऐसी जीत हमने करी। तो जब किसान आंदोलन को राजनीतिक सपोर्ट चाहिए था तो राजस्थान से एकमात्र नेता जो कि बीजेपी से गठबंधन तोड़ के आया और हमारा समर्थन किया, उसका नाम है Hanuman Beniwal जी। उनका समर्थन देना हमारी, फिर जो हमारा समर्थन देगा हम उसका समर्थन देंगे। मोदी जी से अपना गठबंधन तोड़ के आए हमारे साथ, ऐसे हमारे Hanuman Beniwal जी को मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ। एक अच्छा नारा लगाएंगे, Hanuman Beniwal जी, Hanuman Beniwal जी। देखिए, सांसद कहाँ के? नागौर के। ईआरसीपी योजना चाहिए हमारे तेरह जिलों को, और उन तेरह जिलों में नागौर आता नहीं है, पर फिर भी हमारी आवाज उठाई। ओबीसी आरक्षण, भरतपुर धौलपुर के जाटों को ओबीसी आरक्षण, सांसद कहाँ के? नागौर के। आरक्षण किनको चाहिए? भरतपुर धौलपुर को। उनके साथ आए हमेशा। अग्निवीर योजना जवानों के लिए कौन डटा? हमेशा वही हमारे लिए जो बोल रहे हैं, क्योंकि वो अपने हैं, वो हमारा दर्द समझ सकते हैं। इसमें भी उनका धन्यवाद, क्योंकि पूरे राजस्थान में से कोई चौबीस सांसद कोई नहीं बोला, हमारे भरतपुर का सांसद भी नहीं बोला हमारे आरक्षण के लिए, पर नागौर का सांसद हमारे लिए बोला, उनकी जय हो। बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान जय किसान। चौधरी चरण सिंह जी कहते थे, भोले किसान, Chaudhary sir Chhotu Ram ji, sorry sir Chhotu Ram ji कहते थे कि भोले किसान मेरी दो बात मान ले, बोलना सीख ले और दुश्मन को पहचान ले। भीमराव अंबेडकर जी कहते थे, पढ़ो, जुड़ो और लड़ो। अब हमें इन सब चीजों में जुट, हमें इन सब चीजों पर अमल करना होगा। अगर अमल नहीं करेंगे तो ऐसे नहीं चलेगा। पढ़ाई करो, जुड़ो और लड़ो।
और अगर हम नहीं लड़ेंगे तो हमारा कोई फ़ायदा नहीं, अगर हम नहीं जुड़ेंगे तो हमारा कोई फ़ायदा नहीं। जय जवान, जय किसान किसान एकता जिंदाबाद। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर अमर रहे।
Thank you जब नन्हे कंठों से बाबा साहब भीमराव अंबेडकर।